तहसील के सबसे बड़ी शासकीय मध्यभारत अस्पताल में बन रहे नए मैटरनिटी अस्पताल को शासन कोविड केयर सेंटर के रूप में तैयार कर रहा है। छप्पन बिस्तर वाले इस अस्पताल में अभी सेंट्रल ऑक्सीजन लाइन डालने का काम चल रहा है। इस सेंटर के बनने से कोरोना संक्रमित मरीज जिनमें बहुत मामूली लक्षण हैं, उन्हें इंदौर भेजने की बजाय तहसील में ही उन्हें उपचार मिल सकेगा। इसके अलावा जो अति गंभीर मरीज रहेंगे, उन्हें ही इंदौर रेफर करना पड़ेगा। यहाँ मध्यभारत अस्पताल में छप्पन बिस्तर का नया मैटरनिटी भवन तैयार हो रहा था। तहसील में लगातार बढ़ रहे कोरोना संक्रमण के चलते प्रशासन द्वारा अभी इस अस्पताल को टेम्पररी बेस पर कोविड केयर सेंटर के रूप में तैयार किया जा रहा है। इसके लिए अस्पताल में ऑक्सीजन लाइन डालने के साथ ही विभिन्न प्रकार के कार्य चल रहे हैं। अभी लगभग 20 दिन का काम बाकी है। अस्पताल प्रभारी डॉक्टर एच आर वर्मा का कहना है कि काम पूरा होने के बाद अन्य संसाधन जुटाने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। महू से अंजित मोनू बाथम की रिपोर्ट।
देखिए, हम इस वक्त मौजूद है शहर के सिविल अस्पताल महू में। आपको बता दूं, प्रशासन द्वारा महू में सिविल अस्पताल को कोविड सेंटर बनाने का प्लान किया जा रहा है। उसके साथ यहाँ पे सेंट्रल ऑक्सीजन लाइन भी प्रशासन द्वारा डाली जा रही है। हमारे साथ यहाँ पे मौजूद है अस्पताल प्रभारी एच आर वर्मा जी, उनसे जानना चाहिए कि सर किस तरह की व्यवस्था अस्पताल में की जा रही है?
सिविल हॉस्पिटल महू के बगल में एक जो मैटरनिटी हॉस्पिटल जो बन रहा था, जो 56 बेडेड हॉस्पिटल, उस हॉस्पिटल के अंदर अभी फ़िलहाल जो है प्रशासन ने ये निर्णय लिया है कि कोरोना कार्यकाल के अंतर्गत इसको सीसीसी के अंदर कन्वर्ट कर दिया जाए कुछ समय के लिए, जब तक ये कोरोना का प्रकोप है। तो उसके लिए ये तैयारियां की जा रही हैं और साथ में सेंट्रल ऑक्सीजन लाइन जो है वो डलवाया जा रहा है। उसकी लाइन वाइन बिछ गई है और अभी जैसी ये बिल्डिंग जो हैंडओवर होगी उसके बाद में फिर ये इस बिल्डिंग को सीसीसी में कन्वर्ट किया जाएगा।
सर, जैसा कि एसिम्टोमेटिक जो कोरोना के पेशेंट आते हैं तो क्या उनको भी यहाँ पे ही अपना प्रशासन एडमिट करेगा?
हाँ, सीसीसी का मतलब ही होता है कोविड केयर सेंटर, और कोविड केयर सेंटर के अंदर बहुत हल्का जो सिम्टम्स वाले जो पेशेंट्स होते हैं या जिनको हम होम आइसोलेशन नहीं कर सकते हैं, जैसे कि जिन पेशेंट्स को ऑलरेडी कुछ ना कुछ समय से जो भी प्रॉब्लम थोड़ी बहुत रहती है जो कि घर में हम आइसोलेट नहीं कर पाते हैं, वहाँ डेंजर रहता है।
जी।
या फिर जिनके पास में ये घर में इतना इतनी पर्याप्त जगह नहीं है जिससे कि उनको होम आइसोलेट किया जा सके, और जिनको कंटिन्यूस मेडिकल केयर की वॉच की ज़रूरत रहती है, उनके लिए सीसीसी बनता है।
देखिए, आपको एक चीज़ बता दूं, यहाँ पे जो है मैटरनिटी अस्पताल जो बना है इसमें छप्पन बेड प्रशासन द्वारा लगाए गए। अगर बात की जाए आज के कोरोना के आंकड़े की, तो आज शहर में कोरोना शहर सहित तहसील में चौवालीस मरीज कोरोना के पाए गए। कैमरा पर्सन राहुल शर्मा के साथ अंजीत मोनू बाथम, रेड टीवी, महू।